देखो, good morning, good morning dear student, है ना। आज हम लोग आपको सेट शुरू करने जा रहे हैं, तो हम लोग है ना सेट, सेट शुरू करने से पहले है ना कुछ ज़्यादा प्रिपरेशन के लिए पहले से हमने कुछ सोचा है कि क्वेश्चन बैंक सॉल्व करा दिया जाए। पहले क्वेश्चन बैंक जो है टेन इयर्स का प्रिपरेशन करवा दिया जाए, पिछला जो दस वर्षों में पूछा है तो वो हम आपको पहले बता देंगे वन बाय वन क्वेश्चन, और जहाँ पे आपको प्रॉब्लम होता है तो आप तुरंत मैसेज कीजिएगा, है ना, फिर हम रिप्लाई दे सकते हैं, है ना। ऐसे तो रिकॉर्डेड वीडियो में ये संभव नहीं है, लेकिन फिर भी जितना हो सकेगा बाय पीडीएफ या फिर बाय इमेज, तो है ना। बाकी के लिए फिर नंबर है ये, व्हाट्सएप से जुड़ सकते हैं, है ना। आ, तो फिर है ना, तो उस पर हम लोग डिस्कशन कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए पहला हम क्वेश्चन शुरू कर रहे हैं, सेट का पहला नंबर क्वेश्चन है, है ना, ये दो हज़ार उन्नीस का है, है ना, ये जो है टू थाउजेंड वन नाइन का, ये दो हज़ार उन्नीस का है, सेट नंबर ए, है ना। तो यहाँ पे देखेंगे इसका पहला क्वेश्चन है, ये बोला यदि एक उदग्र, उदग्र माने परपेंडिकुलर, लंब, लंब, उदग्र माने खड़ा सीधा, है ना। बोला एक उदग्र खंभे की छाया की लंबाई, इधर से अगर हम लालटेन लगा देंगे या फिर सूर्य लगा देते, ठीक है, है ना, यहाँ से, तो यहाँ से छाया किधर बनेगा, इधर बनेगा, यानी जमीन पे बनेगा, तो इस डायरेक्शन में ये हमारा छाया है, ये जो हम डॉटेड लाइन से दिखा रहे हैं इसको छाया समझिएगा। ये आपका खंभा है और ये नीचे छाया। बोला है छाया की लंबाई रूट थ्री गुना है, जितना बड़ा खंभा उसे रूट तीन गुना, अगर ये एक है तो ये रूट तीन गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक में रूट तीन गुना करेंगे तो रूट थ्री, यानी एक अगर खंभा एक है तो ये रूट थ्री है, है ना। तो बोला इसका उन्नयन कोण क्या हो, तो उन्नयन कोण यहाँ बनेगा, है ना। तो यहाँ से थीटा के सामने ये पी होता है और ये बी होता है, यानी पी बटा बी लेंगे तो हमारा टेन थीटा हो गया, तो टेन थीटा बराबर पी बटा बी। अब पी का मान एक है, अब बी का मान रूट तीन है। अब देखिए टेन थीटा बराबर, और टेन में किसका मान होता है एक बटा रूट तीन, टेन में होता है तीस का, तो यहाँ पे दे देंगे हम टेन तीस, वन बटा रूट थ्री के बदले टेन तीस लगा देंगे, टेन से टेन आपका कैंसिल हो जाएगा, यहाँ से बचेगा थीटा, तो यहाँ से बचेगा तीस, काटना नहीं है, है ना, टेन को काटा नहीं जाता है, है ना, इसको बोलते हैं कैंसिल कर दिया जाता है, बस काटा नहीं जाता है, है ना। तो थीटा बराबर क्या हो जाएगा तीस डिग्री, ठीक है, तो थीटा बराबर हो जाएगा आपका तीस डिग्री, यानी तीस डिग्री इसका उन्नयन कोण होगा। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर दो। देखो दूसरा क्वेश्चन है, बोला है ना, देखो ताश के पत्तों की एक गड्ढे को अच्छी तरह से फेंटा गया, ताश के पत्तों की एक गड्ढे को अच्छी तरह से फेंटा गया, एक पत्ती यादृच्छा निकाली जाती है, यानी बिना रैंडमली बिना देखे हुए निकाल रहे हैं पत्ती को यादृच्छा, तो इसके इक्का होने की प्रायिकता क्या है। ताश के पत्ती में टोटल हम बताए थे 52 कार्ड होते हैं, जिसमें 26 लाल और 26 काला, 26 लाल होता है, 26 काला होता है, है ना, और सभी में दो दो कार्ड होते हैं, है ना, यानी चार प्रकार के टोटल कार्ड होते हैं। इक्का का सॉरी इक्का का नहीं, है ना, चार प्रकार के होते हैं, ईट का होता है, काला पान होता है, लाल पान होता है और चिड़ी होता है। तो ये चार प्रकार के होते हैं, सब में इक्का एक गो रहता है, है ना। एस बोलते हैं उसको, इक्का को क्या बोलते हैं, एस डिनोट रहता है उसको एस बोलते हैं। तो इक्का टोटल चार गो, बावन पत्ते में चार गो इक्का, एगो इसका एगो इसका एगो, चार प्रकार के पत्ते सब में इक्का गो इक्का है, चार गो। तो इक्का चार गो। तो प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला होता है, प्रोबेबिलिटी बराबर नंबर ऑफ इवेंट बटा नंबर ऑफ सैंपल स्पेस। तो इक्का टोटल बावन पत्ते में चार पत्ते हैं, है ना। तो नंबर ऑफ इवेंट आपका कितना, चार, और number of sample space total बावन पत्ता में निकाला है ना, तो number of sample space fifty two। तो यहाँ पे चार बटा फिफ्टी टू, तेरह चौ बावन, यानी आपका एक बटा तेरह हो जाएगा इक्का निकालने की प्रोबेबिलिटी। ये आपका आंसर सी। उसके बाद बोला है कि बिंदु, तीसरा में बिंदु two root three comma minus root two किस पाद में स्थित है, यानी आपका किस क्वाड्रेंट में पूछा है, है ना। जैसे आप ये पढ़े होंगे, है ना, क्या है ना, किसमें प्रॉब्लम है इसमें, है ना। देखो है ना, इसमें बोला है कि प्रोबेबिलिटी है, है ना। तो प्रोबेबिलिटी जो इसमें बोला है कि प्रोबेबिलिटी निकालना है इक्का का। तो देखो एक ताश में बावन पत्ते, बावन पत्ते में छब्बीस लाल और छब्बीस काला का होता है। तो छब्बीस लाल छब्बीस काला में टोटल चार प्रकार के पत्ते होते हैं, है ना। इसमें चार प्रकार के, एक ईट का होता है जो ये है, ये प्लस में, ये माइनस में। इसमें हम बताए थे कि अगर ये एक्स है, ये एक्स डैश, ये बाई, तो ये बाई डैश, ये वाला प्लस में होता है, एक दो ऐसे करके प्लस में, ऊपर भी प्लस में, इधर माइनस वन माइनस टू, नीचे माइनस वन माइनस टू, इधर भी प्लस में, एक्स का मान प्लस और वाई का मान भी प्लस प्लस, ये फर्स्ट क्वाड्रेंट। ये देखो वाई प्लस एक्स माइनस, तो एक्स माइनस और वाई प्लस, पहले एक्स वाला लिखेंगे फिर वाई वाला लिखेंगे। इसको बोलते हैं सेकेंड क्वाड्रेंट। इसमें देखो एक्स वाला क्या है, माइनस में, अब वाई वाला भी माइनस में, दोनों माइनस में, इसको थर्ड क्वाड्रेंट। और यहाँ पे देखो एक्स का मान प्लस में, वाई का मान माइनस में, इसको प्लस माइनस बोलते हैं, इसको फोर्थ क्वाड्रेंट। तो बोला ये वाला किस क्वाड्रेंट में पड़ेगा, तो देखिए इसके आगे कुछ नहीं तो प्लस, और इसके आगे माइनस, प्लस माइनस, देखो प्लस माइनस किसमें पड़ रहा है, प्लस माइनस फोर्थ क्वाड्रेंट में, यानी आपका ऑप्शन डी होगा आंसर। उसके बाद देखते हैं यहाँ पे निम्न में से कौन सी घटना प्रायिकता नहीं हो सकती, प्रायिकता नहीं हो सकती बताए थे, है ना। प्रायिकता अगर होगी, प्रायिकता होगी तो ये जरूरी है कि वो जीरो से बड़ा होगी, है ना, और एक से छोटा या बराबर होगी। अगर बराबर हो गया तो निश्चित घटना है, अगर जीरो हो गया तो घटना घटा ही नहीं, ठीक है। तो ना तो जीरो हो सकता है ना तो वन हो सकता है कंफर्मली, ठीक है, लेकिन होगा तो जीरो से एक से, एक से छोटा और जीरो से बड़ा। तो देखो तीन पॉइंट पांच है, कभी हो सकता है? नहीं, ये भी नहीं हो सकता, है ना। बोला इसमें कौन सी प्रायिकता नहीं हो सकती, तीन पॉइंट पाँच एक से बड़ा हो गया, हो ही नहीं सकता, ये भी नहीं हो सकता, ऑप्शन गलत दिया है, है ना, ये भी, ये भी दोनों नहीं हो सकता, ये दोनों में भी चांसेस हो सकता है, क्योंकि इसको दो बटा दस लिख सकते हैं, यानी एक से छोटा है। अब परसेंटेज में लिखो तो साठ परसेंट यानी हंड्रेड परसेंट से छोटा है, इसका मतलब ये दोनों हो सकता है, ये दोनों नहीं हो सकता, ये दोनों में से कोई आप आंसर मार दीजिए, यहाँ पे ऑप्शन गलत सेट किया हुआ है, ठीक है, है ना। अगर यहाँ पे अगर जीरो पॉइंट फाइव रहता है ना, तो आप आंसर कौन मारते, ये वाला आपका आंसर हो जाता है ना, कि ये क्या है, एक से ज्यादा है, है ना, बाकी एक से कम है, तो ये वाला प्रायिकता नहीं हो सकता, क्योंकि प्रायिकता कभी एक से ज्यादा होता नहीं है, ठीक है। ऑप्शन अगर सुधारिएगा तो आंसर ये है, है ना, अगर ऑप्शन नहीं सुधारिएगा तो दोनों का दोनों ही हो जाएगा। उसके बाद देखिए यदि tan theta बराबर तीन बटा चार है, इसको हम डिलीट कर देते हैं, इसको हम यहाँ पे लिख देते हैं प्रोबेबिलिटी है वन, है ना। उसके बाद देखिए, है ना, इसको हम डिलीट करते हैं। देखिए इसमें बोला यदि tan theta बराबर तीन बटा चार, tan theta का फॉर्मूला क्या होता है, पी बटा बी, तीन बटा चार, पी का मान तीन है, बी का मान चार है, तो एच का मान कितना होगा, पांच। हम निकालेंगे, एच बराबर होता है under root P square plus B square, तो पी के जगह तीन का स्क्वायर, बी के जगह चार का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर नौ, चार का स्क्वायर सोलह, नौ पच्चीस, अब पच्चीस का कितना आएगा, पांच आएगा, तो कौन आया एच बराबर ना, एच बराबर पांच। यहाँ देखिए साइन थीटा का फॉर्मूला था पी बटा एच, पी का मान है तीन, एच का मान अभी लाए पांच, तीन बटा पांच, ऑप्शन डी। उसके बाद देखिए कॉस नब्बे माइनस फॉर्मूला है ना, संपूरक का फॉर्मूला है कॉस नब्बे माइनस थीटा, कॉस बदलता है किसमें, साइन में, कॉस बदलता है साइन में, नब्बे माइनस माने चेंज होता है, कॉस बदलता है साइन में, ये वाला थीटा आगे जाता है, ए है तो ए, यानी साइन ए होगा, साइन ए देखिए ऑप्शन में यहाँ है, ऑप्शन बी मार दीजिए, फॉर्मूला है। उसके बाद इनमें से कौन अपरिमेय संख्या है, देखते हैं अपरिमेय संख्या कौन है, जो रूट से पूरा पूरा बाहर नहीं निकलता उसको अपरिमेय संख्या बोलते हैं, है ना। तो देखिए ये निकलता है बाहर ग्यारह, यानी परिमेय संख्या हो गया। इसको बोलेंगे सात पच्चे पैंतीस, नहीं निकलेगा, पांच दूनी दस, ये भी नहीं निकलेगा और ये भी नहीं निकलेगा, है ना। अपरिमेय संख्या नहीं बोला है ना, यानी ये क्या है, अपरिमेय है, नहीं निकल रहा है तो ये भी नहीं निकल रहा है, सात पांच में दोनों इसको निकल रहा है, ये भी अपरिमेय है और ये भी अपरि, इसको लिख सकते हैं आठ या चौबीस, निकलेगा तो नहीं, है ना। तो अपरिमेय अपरिमेय अपरिमेय, इनमें से कौन अपरिमेय नहीं है, ये परिमेय है क्योंकि ये पूरा पूरा बाहर निकल जाता है। इसको लिख सकते हैं ना ग्यारह गुने ग्यारह और दो गो ग्यारह में एक ग्यारह बाहर, जो रूट से पूरा पूरा बाहर निकल गया उसको परिमेय संख्या बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद देखते हैं यदि P तथा Q दो अभाज्य संख्या हो तो उनका मसा क्या है। हमेशा ध्यान देना दो अभाज्य संख्या का मसा एक होता है, है ना। कैसे अभाज्य संख्या किसको बोलते हैं, देखिए दो और तीन ये दोनों अभाज्य संख्या है। अब इसका मसा निकालेंगे तो हमेशा क्या आएगा, एक मसा निकालने के लिए तो आप जानवे करते हैं, क्लास बच्चा वाला मेथड लगा दीजिए, दो इकाई दो, एक, एक से फिर लगाइएगा, एक दूना दो, कट गया, यही वाला मसा होता है, इसको बोलते हैं एच सी एफ, है ना। दो अभाज्य संख्याओं का याद रखिएगा हम सीधा सीधा, दो अभाज्य संख्याएं अगर है और उनका मसा आपको निकालना है तो क्या आएगा, एक। बोला है दो चर में, दो, बोला है दो चर में, यानी दो वेरिएबल में, दो चर में दो घातीय समीकरण के ग्राफ यदि प्रतिच्छेदी हैं, अगर ग्राफ प्रतिच्छेदी है, है ना, ये बोला है, तो प्रतिच्छेदी का स्ट्रक्चर ऐसा बनता है, है ना, प्रतिच्छेदी रेखाएं हैं तो हलों की संख्या कितनी होगी। अगर प्रतिच्छेद किया तो कई जगह काटेगा, एक जगह, यानी बिंदु एक्स और वाई का बिंदु जो है पॉइंट है एक ही जगह मिलवे करेगा, एक जगह मिलेगा, यानी इसका हल सिर्फ एक, यानी ऑप्शन एक है। उसके बाद देखिए P बराबर P बिंदु नियामक दिया है, P अब नियामक को हम ऐसे भी डिनोट करते हैं, P नियामक माइनस फोर कॉमा टू ऐसे भी, है ना। तो यहाँ पे दिया है P minus चार कॉमा टू, एक्स का मान है वाई का मान है, Q आठ कॉमा सिक्स, तो मिलाने वाली रेखाखंड के मध्य बिंदु का नियामक क्या होगा। कोई भी अगर मध्य बिंदु निकालना है, है ना, ये दिया है माइनस फोर कॉमा टू और ये दिया एट कॉमा सिक्स, मध्य बिंदु निकालना है तो एक पहला को पहला से जोड़ दीजिए और दूसरे भाग दीजिए, तो माइनस चार और प्लस आठ कितना बचेगा, चार, और दूसरे भाग देंगे तो दो बटा में दो, और दो अच्छो आठ और भागा दो काट दीजिए, यानी दो कॉमा चार, यानी दो कॉमा चार, देखिए ऑप्शन में होगा दो कॉमा चार, ऑप्शन सी में, है ना। तो ये मध्य बिंदु का फॉर्मूला है, मध्य बिंदु का फॉर्मूला एक्स का मान निकालना रहेगा तो इसका नियामक का फॉर्मूला सीधा लिख दीजिएगा, X one plus X two by two और Y one plus Y two by two, ये पूरा फॉर्मूला है मध्य बिंदु का, मध्य बिंदु का नियामक का, ध्यान रखना, याद रखना। उसके बाद देखिए sine square theta plus cos square theta बराबर वन, ये तो फॉर्मूला है सीधा सीधा, है ना, इसको हम साबित भी करके दिखाएं, पी, पी बटा एच का होल स्क्वायर कर दीजिएगा, बी बटा एच का होल स्क्वायर कर दीजिएगा, तो आएगा P square plus B square, अब बटा H square, P square B square बराबर एच स्क्वायर होवे करता है, एच स्क्वायर से एच स्क्वायर कटा कितना आया एक। तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, है ना, ऐसे तो फॉर्मूला है, याद रखिए वही बेटर है। एक आदमी 24 मीटर पश्चिम जाता है, देखिए ये पूरा डायरेक्शन है, यहाँ पे पार देते हैं, इधर होता है ईस्ट, इधर होता है वेस्ट, इधर होता है नॉर्थ, ऊपर होता है नॉर्थ, नीचे साउथ। बोला है कि एक आदमी 24 मीटर पश्चिम जाता है, यानी यहां से जाना शुरू करेगा तो 24 मीटर पश्चिम गया, कितना गया मान लेते यहां पहुंच गया। उसके बाद पुनः हुआ 10 मीटर उत्तर, उत्तर कहाँ है नॉर्थ, ऊपर 10 मीटर उत्तर गया, चला गया उत्तर जाता। अब वह अपने प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूरी पे, अब यहां पर है, और शुरू में यहां प्रारंभिक बिंदु यहां, अब यहां है, तो बताना है कि ये कितना दूर पर है, तो ये समकोण बनाना है, तो क्या हो जाएगा, ये दूरी निकालने के लिए अंडर रूट चौबीस का स्क्वायर कर देंगे और माइनस दस का स्क्वायर, तो क्या हो जाएगा चौबीस का स्क्वायर पांच सौ छिहत्तर और माइनस दस का स्क्वायर सौ, कितना हो जाएगा अंडर रूट चार सौ छिहत्तर, है ना, सॉरी प्लस होगा, प्लस होगा, है ना, तो प्लस होगा तो क्या हो जाएगा छह सौ छिहत्तर, छह सौ छिहत्तर का कितना होता है छब्बीस, है ना, तो छिहत्तर का आपका छब्बीस निकल गया। उसके बाद यहाँ पे देखिए क्या दिया है, है ना, बोला माध्य, माध्य का फॉर्मूला आप देखिए, सभी संख्याओं का योग बटा सभी संख्याओं की संख्या, सभी संख्या दिया है छह प्लस आठ प्लस नौ प्लस एक्स प्लस तेरह, अब बटा सभी संख्याओं की संख्या एक दो तीन चार पाँच, भागा देंगे तो बोला है कितना है माध्य दस, तो दस रख देंगे तो देखो आठ छः चौदह और चौदह नौ तेईस, तेईस और तेरह, तेईस तीन छब्बीस दस छत्तीस, छत्तीस आई वाला प्लस एक्स अब बटा पाँच बराबर दस, भागा में पाँच उधर जाके गुना में दस पचे पचास, छत्तीस प्लस में उधर जाके छत्तीस घटा दो तो एक्स बराबर कितना आया चौदह, पचास में छत्तीस गया चौदह, ऑप्शन सी में है। उसके बाद देखिए यदि पांच कॉस थीटा बराबर तीन है, पांच कॉस थीटा बराबर तीन तो हो जाएगा कॉस थीटा बराबर तीन, और पांच इधर गुना में इधर आके तो कॉस थीटा का होता है फार्मूला बी बटा एच, बी बटा एच बराबर तीन बटा बी का मान तीन, एच का मान, तो बी या एच मालूम चल गया है ना, है ना, तो हमको निकालना है पी, तो पी बराबर क्या होता है under root H square minus B square, तो एच के जगह कितना है पांच, तो पांच का स्क्वायर और बी के जगह तीन, पांच का स्क्वायर पच्चीस, अब पच्चीस में से नौ गया सोलह, और सोलह का चार, पी बराबर निकला चार, यहां निकाल रहे हैं थ्री टेन थीटा का फॉर्मूला होता है पी बटा थ्री, अब पी के जगह लाए अभी चार, अब बी के जगह कितना लाए तीन, तीन से तीन क्या बचा ऑप्शन सी में दिया हुआ है चार। उसके बाद देखिए निम्न में से कौन सा द्विघात समीकरण है, तो ये फाइंड कर लीजिए अपने, डायरेक्ट फाइंड कर लीजिए। देखिए एक्स प्लस टू का होल क्यूब यानी पावर तीन आएगा, पावर तीन माने द्विघात नहीं त्रिघात हो गया, द्विघात पूछा है, खत्म। उसके बाद देखो यहां से ए प्लस बी का होल स्क्वायर, स्क्वायर आएगा है ना, तो ये द्विघात हो सकता है, अभी कंफर्म नहीं है। यहां देखो अगर इसके नीचे हम एक देंगे तो बचेगा एलसीएम एक्स स्क्वायर, एक से कटेगा तो एक्स का पावर चार, एक्स का पावर चार माने चतुर्घात, ये द्विघात नहीं है, खत्म। उसके बाद देखो यहां से A minus B into A plus B, A square minus, ये भी हो सकता है, हो सकता है ना, तो ये दोनों का हमको चेक करना पड़ेगा है ना, तो चेक करना पड़ेगा, तो ये दोनों में भी पॉसिबल है, तो इसको सोल्व करके देख लेते हैं है ना। इसका हो जाएगा एक्स स्क्वायर, एस कर लीजिएगा, X square plus two X minus two X और माइनस चार बराबर पाँच, तो हो जाएगा एक्स स्क्वायर बराबर, ये दोनों कट गया, पाँच चार नौ, एक्स स्क्वायर बराबर नौ, ये द्विघात समीकरण है, ये है, इसको सोल्व करके देख लेता हूँ, तो हो जाएगा A square plus B square plus two A B बराबर two x minus three, sorry तीन दूनी छः। तो यहाँ से देखिए X square minus two X से टू एक्स कट गया, तो एक्स स्क्वायर आप प्लस वन उधर जाके माइनस वन यानी माइनस सात, यानी ये भी द्विघात समीकरण है, ये दोनों है, यानी ऑप्शन ऑप्शन मैच कर रहा है, डबल डबल मैच कर रहा है, आप दोनों मार लीजिए, है ना। आपको बोर्ड में ऐसा नहीं मिलेगा अगर, है ना, प्रॉब्लम क्या होगा देने में, छपने में, है ना, तो आप लिख लीजिए। ये आप देखिएगा जिसका घात पावर दो है, मैक्सिमम घात पावर दो है तो द्विघात है, तीन है तो त्रिघात है, चार है तो चतुर्घात है, ठीक है, थैंक यू। देखो सोलह नंबर क्वेश्चन है, है ना, सोलह नंबर क्वेश्चन में देखेंगे यदि ए बी सी क्वेश्चन बोल रहा है, यदि ए बी सी किसी त्रिभुज के कोण हो, है ना, किसी त्रिभुज के कोण ए बी सी हो, तो हम जानते हैं कि त्रिभुज A plus B plus C का तीनों एंगल जो है एक सौ अस्सी डिग्री के बराबर होगा। अब बोला है sine B plus C by two, तो पहले B plus C by two का मान निकालेंगे, तो B plus C by two दोनों तरफ दो से भाग देंगे, तो इधर से हो जाएगा ए बाई टू, और B plus C by two को हम साथ में रखेंगे, तो ये हो जाएगा कितना नाइन्टी, दो से कटेगा नब्बे बार में। तो B plus C by two में देखिए B plus C by two यहाँ निकालना है, इस एंगल को, इसको छोड़ दीजिए, तो हो जाएगा B plus C by two बराबर नब्बे, और प्लस ए बाई टू उधर जाके माइनस में A by two, B plus C by two बराबर नब्बे माइनस ए बाई टू, इसका मान पूछा है sine B plus C by two, तो साइन बी प्लस सी को हम B plus C by two के बदले क्या लाए नब्बे माइनस ए बाई टू, तो नब्बे माइनस थीटा क्या होता है, है ना, साइन बदलेगा किसमें कॉस, और थीटा के जगह क्या ए बाई टू ना, तो क्या हो जाएगा ए बाई टू यानी कॉस ए बाई टू, किसमें ऑप्शन सी में, तो ऑप्शन सी दीजिएगा, है ना। उसके बाद देखिए छह सेंटीमीटर भुजा वाले घन में दो सेंटीमीटर भुजा वाले कितने घन बनाए जा सकते हैं, है ना, तो ये आयतन पे डिपेंड करता है। तो भुजा अगर आपको घनों की संख्या निकालना है तो घनों की संख्या का फॉर्मूला होता है, घनों की संख्या का फॉर्मूला होता है बड़े घन का आयतन, यानी बड़ा घन का छः है और आयतन होता है भुजा क्यू, यानी छः गुने छः गुने छः, और छोटा घन का आयतन, छोटा घन का भुजा है दो, तो आयतन क्या हो जाएगा दो गुने दो गुने दो, दो तिया छः, दो तिया छः, दो तिया छः, तीन तिया नौ तिया सत्ताईस घन, छोटा कितना घन बन जाएगा सत्ताईस घन बन जाएंगे। उसके बाद देखिए ध्यान में, है ना, यदि पी एक्स, यदि पी एक्स बराबर x cube minus three x minus four है तो पी एक्स का एक शून्य क्या होगा, इसका एक शून्यक निकालना है तो आप या तो है ना इसको जीरो के बराबर कर देंगे, शून्यक निकालना है तो शून्य के बराबर कर देना, इसको आप शून्य के बराबर कर दीजिएगा तो आपको द्विघात समीकरण से सोल्व करना पड़ेगा। अगर आप शून्य के बराबर नहीं करना चाहते तो वन बाई वन एक्स के जगह दो भी रख के देख लीजिए, एक्स के जगह चार रख के देख लीजिए, है ना, किस पर ये बराबर हो जाता है। तो जैसे दो रखते हैं तो दो का स्क्वायर चार माइनस तीन दूना छः और माइनस चार, छः चार दस, है ना, तो चार माइनस दस, है ना, माइनस छः आता है, लेकिन इधर जीरो नहीं आता, यानी ये वाला सेटिस्फाइड नहीं होगा, यानी ऑप्शन एक खत्म।
ऑप्शन बी ये रख रहे हैं चार, एक्स के जगह पे चार, तो चार का स्क्वायर माइनस थ्री, एक्स के जगह चार माइनस चार, जीरो आना चाहिए, चार का स्क्वायर सोलह, चार तिया बारह, माइनस बारह माइनस चार, तो सोलह है ना, तो माइनस बारह माइनस चार माइनस सोलह, सोलह में से सोलह गया जीरो आ गया ना। एल एच एस में सॉल्व किए, आर एच एस आ गया, यानी एक्स बराबर क्या निकलेगा चार, ये आपका शून्यक होगा। या इसका दूसरा भी मेथड है, है ना, आप निकाल सकते हैं सोल्यूशन करके x square minus three x minus four equal to zero, और चार, इसके आगे कुछ नहीं तो एक, तो एक गुने चार कीजिएगा तो चार हो जाएगा, चार को आप तोड़िए टू टू जा फोर, या फिर ऐसे नहीं तोड़िए है ना, ऐसे कीजिए एक्स स्क्वायर, इसको हम लिख सकते हैं चार एक्स प्लस एक्स माइनस चार बराबर जीरो, एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स में से एक एक्स गया माइनस तीन एक्स, ये माइनस चार का माइनस चार, एक्स स्क्वायर का एक्स स्क्वायर। अब दो दो का कॉमन ले लीजिए, दोनों में एक्स कॉमन है, यहाँ से एक्स निकाले एगो एक्स बचा माइनस, यहाँ से एक्स निकला क्या बचेगा चार, यहाँ से प्लस वन कॉमन लीजिए तो एक्स माइनस चार बराबर जीरो, तो एक्स माइनस चार जीरो के बराबर कीजिए है ना, और उसके बाद एक्स प्लस वन बराबर जीरो, तो माइनस चार उधर जाके प्लस चार और प्लस वन उधर जाके माइनस वन, तो क्या होगा माइनस वाला सेटिस्फाइड नहीं होगा, एक्स बराबर चार, इसका एक शून्य क्या आएगा चार। तो दोनों में से कैसे भी कर सकते हैं, जो आपको जल्दी होता है कर लीजिए। उसके बाद है, है ना, ये एपी का है क्वेश्चन। देखिए एपी में ये टर्म होता है ए, पहला पद, और डिफरेंस निकालने के लिए दूसरा पद में से पहला पद को क्या करते हैं घटाते हैं, तो इक्यावन माइनस चौवन बराबर कितना होगा माइनस तीन होगा ना, इक्यावन माइनस चौवन बराबर माइनस तीन। बोला है दसवां पद निकालिए, दसवां पद का फॉर्मूला होता है ए प्लस नाइन डी, तो ए, ए के जगह पर चौवन प्लस नाइन और डी के जगह पर माइनस तीन, तो चौवन और प्लस माइनस माइनस नौ तिया सत्ताईस, और चौवन में से सत्ताईस गया सत्ताईस, ऑप्शन है ना, आ रहा समझ में। उसके बाद देखिए है ना, दो बेलनों की त्रिज्याओं का अनुपात, त्रिज्या वन है त्रिज्या टू है, दो बेलन की त्रिज्याओं का अनुपात दो अनुपात तीन है तथा उनकी ऊंचाइयों का अनुपात पांच अनुपात तीन, ये ऊंचाई है एच वन और एच टू से डिनोट कर देते हैं है ना। दो गो बेलन है है ना, त्रिज्या यहाँ पे दिया हुआ है और ऊंचाई यहाँ पे दिया हुआ है, बोला उनके आयतन निकालिए, तो बेलन का आयतन, बेलन इसको बोलते हैं ना, अब बेलन का आयतन क्या होता है पाई आर स्क्वायर एच, बेलन का आयतन पाई आर स्क्वायर एच, तो अनुपात बोला है तो पाई आर वन का स्क्वायर और एच वन, और दूसरा पाई are to का स्क्वायर एच टू, पाई से पाई तो कट जाएगा, आर वन, आर वन के जगह कितना है दो, तो दो का स्क्वायर और एच वन के जगह पांच, are to है, are to की जगह तीन स्क्वायर और एच टू के जगह पर तीन, दो का स्क्वायर चार, चार पचे बीस, तीन का स्क्वायर नौ तिया सत्ताईस, यानी बीस अनुपात सत्ताईस। देखिए ऑप्शन बी में है ना, है ना। यहाँ से देखो फिर, फिर बोला बेलन है, बेलन का आयतन क्या होता है? पाई आर स्क्वायर एच। बोला दो बेलन है, एक का त्रिज्या दो है, एक का त्रिज्या तीन है, और एक का ऊंचाई पांच है और दूसरा का ऊंचाई तीन है। तो दो बेलन का आयतन, तो पहला बेलन का आयतन क्या होता है? पाई आर स्क्वायर एच। तो पहला बेलन का आयतन पाई आर वन का स्क्वायर एच वन, पहला बेलन का हुआ। दूसरा बेलन का पाई, दूसरा बेलन का आयतन ये आर है, आर स्क्वायर और एच टू, है ना। पाई से पाई कट जाएगा, आर वन कितना है, आर वन की जगह दो है तो दो रख देंगे, दो का स्क्वायर एच की जगह पांच, देखिए यहाँ से एच के एच वन की जगह पांच, अनुपात पाई तो कट गया, are to, are to यहाँ से देखिए तीन है तो तीन रख दिए, स्क्वायर है तो स्क्वायर, और एच टू की जगह तीन है, है ना, दो का स्क्वायर चार, चार पचे बीस, तीन का स्क्वायर नौ, नौ तिया सत्ताईस, यानी बीस अनुपात सत्ताईस, ऑप्शन बी में। उसके बाद बोला अड़तीस दशमलव पांच सेंटीमीटर क्षेत्रफल वाले वृत्त की त्रिज्या क्या होगी। अड़तीस दशमलव पांच का मतलब क्या होगा, सतहत्तर बटा अड़तीस दूना छिहत्तर, यानी सतहत्तर बटा दो। बोला है क्षेत्रफल है, क्षेत्रफल माने पाई आर, वृत्त का क्षेत्रफल सतहत्तर बटा दो है, वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर, तो पाई का मान रख देते हैं बाईस बटा सात, आर स्क्वायर बराबर सतहत्तर बटा दो, तो ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह सते सतहत्तर, तो हो जाएगा आर स्क्वायर बराबर सात बटा दो, ये भागा में सात, उधर जाके गुना में, आई दो गुना में इधर आके भागा में, इधर से स्क्वायर हटाएंगे तो इधर क्या जाएगा रूट, तो आर बराबर दो गो सात में गो सात बाहर, दो गो दो में गो, आर बराबर कितना आया सात बटा दो यानी साढ़े तीन सेंटी, सात को दो से भागा देंगे कितना आएगा साढ़े तीन सेंटीमीटर, है ना, साढ़े तीन सेंटीमीटर।
अड़तीस पॉइंट पाँच को सत्तर बटा दो
अड़तीस पॉइंट पाँच का सतहत्तर बटा दो आएगा ना, है ना, दो से गुना करो, है ना, सतहत्तर सतहत्तर का आधा है ना अड़तीस, अड़तीस पॉइंट पाँच सतहत्तर बटा दो, सतहत्तर बटा दो ही लिखा हुआ है, सतहत्तर में दो से भागा दो ना, अड़तीस दूना छिहत्तर, अब आधा का कितना पॉइंट ऐसा समझ में
उसको अड़तीस दशमलव पाँच नहीं है।
कितना,
अड़तीस दशमलव पाँच।
हाँ सात है, और एक क्या है माइनस एक कॉमा तीन है। बोला है बीच का दूरी निकालना है, है ना, ये दोनों के बीच का दूरी का फार्मूला होता है, दूरी का फार्मूला बताए थे, है ना, इसको मानिए एक्स वन, इसको वाई वन, इसको एक्स टू, इसको वाई टू, तो क्या होगा X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर। तो एक्स टू देखिए कितना है माइनस वन और माइनस फार्मूला वाला, एक्स वन की जगह माइनस पाँच तो माइनस माइनस प्लस, अब बाई टू, बाई टू की जगह पे देखिए तीन और माइनस फार्मूला वाला माइनस बाई वन की जगह सात का स्क्वायर, पांच में से एक गया चार, चार का स्क्वायर सोलह, और सात में से तीन गया माइनस चार, चार का स्क्वायर सोलह, यानी दो गुने सोलह, सोलह का कितना निकलेगा बाहर चार, और दो तो निकलेगा नहीं, चार रूट टू यूनिट में आता है, लेकिन यहाँ पे मात्रक नहीं दिया है, है ना, इसलिए।
सिर्फ चार रूट दो दिया है तो चार रूट दो आप मार दीजिए, है ना। उसके बाद बोला है ना, दो संख्या है, दो संख्या है, ए है, एक संख्या ए है, दूसरा संख्या अठारह। फार्मूला जानते हैं, है ना, लसा भी दिया हुआ है, है ना, मसा भी दिया हुआ है, ए का मान निकालना है। हम जानते हैं कि पहली संख्या गुने दूसरी संख्या बराबर एलसीएम गुने एचसीएफ, फार्मूला जानते हैं ना, पहली संख्या गुने दूसरी संख्या एलसीएम गुने एचसीएफ। पहली संख्या क्या है ए, दूसरी संख्या अठारह, एलसीएम दिया है छत्तीस, एचसीएफ दिया है दो, ए का मान पूछा है अठारह दूनी छत्तीस, दो दूनी ए बराबर कितना बचा चार। उसके बाद बोला किसी वृत्त के केंद्र से तेरह सेंटीमीटर की दूरी पर, ये देखो वृत्त पहले पाड़ देते हैं, है ना। उसके बाद देखिए बोला वृत्त के केंद्र से, ये केंद्र से तेरह सेंटीमीटर की दूरी पर पी बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखा की लंबाई, ये पी बिंदु है, तेरह सेंटीमीटर की दूरी पर है ये, और ये बिंदु से एक स्पर्श रेखा खींचा गया, मान लेते क्यों खींचा गया है, है ना। तो बोला है, उसके बाद क्या बोला है, तो वृत्त की त्रिज्या ज्ञात करो, और ये स्पर्श रेखा की लंबाई बारह है, स्पर्श रेखा ये ना, जो वृत्त को एक बिंदु पर टच करती है उसको स्पर्श रेखा, ये बारह बोला है, ये बारह ये तेरह, तो ये क्या है समकोण त्रिभुज ना, समकोण त्रिभुज से क्या होता है भुजा, पांच बारह तेरह, तो त्रिज्या बोला है, त्रिज्या यही वाला होता है ना, पांच बारह तेरह, समकोण त्रिभुज का ये अथी है, है ना, पांच बारह तेरह, दस चौबीस छब्बीस, सात चौबीस पच्चीस, ये सब याद रखना तो आसान हो जाएगा, जल्दी हो जाएगा। या फिर आप ऐसे निकाल सकते हैं, है ना, तेरह का स्क्वायर माइनस बारह का स्क्वायर का अंडर रूट बराबर क्या आएगा पच्चीस, पच्चीस का निकल के आएगा पाँच। उसके बाद देखिए पाँच पंद्रह और बीस का लसा और मसा निकालना है, है ना, पाँच पंद्रह और बीस का निकालिए, पाँच पंद्रह और बीस का एलसीएम निकालेंगे तो एलसीएम कितना होगा,
पाँच
पाँच पंद्रह बीस का आप ऐसे भी निकाल सकते हैं, है ना, और ऐसे एलसीएम होगा साठ होगा ना, जो सबसे कट जाए उसको एलसीएम बोलते हैं, है ना। देखो पाँच इकाई पाँच, पाँच तिया पंद्रह, और पाँच चौ बीस, चार तिया बारह, बारह पचे बोला एलसीएम। उसके बाद बोला एचसीएफ का मसा चाहिए, एलसीएम तो आ गया, एचसीएफ निकाल रहा है इसका, इसका पांच से भागा देगा इसमें पांच चौबीस पूरा पूरा कट गया, यानी पांच एचसीएफ, पांच तिया पंद्रह पूरा पूरा कट गया, यानी कितना होगा एचसीएफ पांच, बारह पचे यानी बारह अनुपात एक। या फिर आप बचपन में जैसे भागा देते हैं, पाँच से पहले बीस में भागा देंगे तो एचसीएफ पाँच आएगा, फिर पंद्रह से भागा देंगे, है ना, तो एचसीएफ पाँच आएगा, तो फिर यहाँ पे कंपेयर कीजिएगा, है ना। उसके बाद पच्चीस के बाद छब्बीस।